ऑनलाइन अटेंडेंस का किया विरोध, हाथों पर काली पट्टी बांधकर दी शिक्षा। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ स्नेहा सोनी, लेकर आई हूं आपके लिए देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरें। आइए रुक करते हैं इन खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों की डिजिटल अटेंडेंस सोमवार से शुरू हो गई है। ये आदेश सभी शिक्षकों और कर्मचारियों की उपस्थिति में जारी किया गया है। बता दें कि राज्य परियोजना निदेशक कंचन वर्मा की ओर से ये निर्देश जारी किया गया है। विभाग ने शिक्षकों और कर्मचारियों की परेशानी को समझते हुए निर्धारित समय से 30 मिनट देर तक अटेंडेंस बनाने की सुविधा भी दी है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस नए सिस्टम के तहत टीचर्स आग बबूला होते नजर आ रहे हैं। टीचर्स हाथ पर काली पट्टी बांधकर काम कर रहे हैं। बता दें कि पहले दिन प्रदेश भर में मात्र छः शिक्षकों ने ऑनलाइन अटेंडेंस लगाई, जबकि राज्य में छः लाख से ज़्यादा बेसिक टीचर्स हैं। शिक्षकों का कहना है कि उत्तर प्रदेश सरकार का ये आदेश पूरी तरह से गलत है। विभाग पहले अपना कामकाज ऑनलाइन करे, इसके बाद शिक्षकों की उपस्थिति ऑनलाइन दर्ज की जाए। इसी के साथ शिक्षकों ने मांग कर दी कि सरकार पुरानी पेंशन समेत शिक्षकों की सभी लंबित मांगें मान ले तो शिक्षक इस नई व्यवस्था को स्वीकार कर लेंगे। बता दें कि प्रयागराज, सहारनपुर, अलीपुर, गोंडा, झांसी समेत सभी जगहों पर टीचर्स ने विरोध प्रदर्शन किया है। उनका कहना है कि प्राथमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष पवई हरिप्रसाद सिंह ने कहा है कि अध्यापकों को ईएल और हाफ डे की सुविधा होनी चाहिए, साथ ही ऐप उपयोग का प्रशिक्षण दिया जाए, इससे उन्हें कई तरह से नुकसान होगा। उन्होंने दावा किया कि नियमों के अनुसार उन्हें सुबह साढ़े सात बजे अपने स्कूल पहुंचना होता है और अपनी कक्षाएं शुरू होने से पहले सुबह सात बज के पैंतालीस मिनट से आठ बजे के बीच अपनी अटेंडेंस लगानी होगी। उन्होंने यह भी कहा कि दूर के गांव में इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है और ऑनलाइन अटेंडेंस लगाने में टाइम लगता है। आपका क्या विचार है ऑनलाइन अटेंडेंस पर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।